बहुत बहुत स्वागत है आज की सत्र में आप सभी का दोस्तों जैसा की ग्यात है कि हम सभी महिला सुरक्षा एवं जागरूपता अभियान मिशंद शक्ती के अंतरगत चला रहे हैं और उद्देश है एक स्वस्त राष्ट एक संपन्न राष्ट के इस्थापना एक संसकारित राष्ट के इस्थापना करना जिस राष्ट में महिला और पुरुष सभी समान रूप से समान के अधिकारी हों सभी सुसंस्कृत हों और स्वयम की प्रगतिपत पर अग्रसर होकर राष्ट को प्रगति की ओर लेकर के चल सकें ऐसा सामर्थ हो जिस पर अलग-अलग विधाओं की हम सभी ने चर्चा की हैं इसी शंकला में महिलाओं के प्रती जो अपराध को अंजाम दिये जा रहे हैं समाज में जिन्होंने अभी कुछ समय से जोर पकड़ रखा है उनसे महिलाओं को सुरक्षा देने के लिए जो नियम जो कानून बनाए गये हैं सरकार के द्वारा उन नियमों उन कानूनों की भी हम सभी ने चर्चा की हैं कुछ कुछ करके हम सब चर्चाएं करते आ रहे हैं आज प्रयास होगा कि जितनी महत्वपूर्ण नियम हैं धाराएं हैं उनका हम एक साथ चर्चा करें क्योंकि एक एक करके आप उन्हें आत्मसाथ करते आ रहे हैं अब उनका समन्वित रूप एक बार चर्चा कर लेना अपने आप में महत्वपूर्ण होता है तो महिलाओं से जुड़ी हुई जो धाराएं हैं जो नियम हैं जो कानून हैं उस पर आज हम चर्चा आरंब करते हैं दोस्तों चर्चा आरंब करने से पहले चंद पंक्तियां में कहना चाहूंगी आपके समक्ष प्रस्तुत करना चाहती हूँ इस पंक्ति में इन पंक्तियों में धर्टी मा को आधार लेकर पंक्तियों की रचना की है मैंने किन्तु उस श्रजन के पीछे मेरा एक विचार यह भी है कि मा धर्ती की ही भाती मा शक्ती ही की भाती समस्त इस्त्रियों का व्यक्तित तो होता है वही गुण उनके अंदर होते हैं जो हम इस्त्रियों से सम्मंधित इस्त्रियों चित जो गुणों की बात करते हैं वो मा धर्ती मा के गुण हैं वो मा शक्ती के ही गुण होते हैं तो उस समानता को जब मैंने विचार किया तो धर्ती के सदर से ही इस्त्रियों का व्यक्तित तो निखर करके आता है धर्ती के समा हम धेरधारण करने वाली हैं इस्त्रियां त्याक्षील हैं इस्त्रियां किन्तों धर्ती मा को अब भी अतिशोषण जब मनुष्य ने किया तो उसने अपनी नाराजगी अपना क्रोध दिखाया यदि उस क्रोध से बचना है तो हमें समन्वे स्थापित करना ही होगा और धर्ती को इस्त्रिय के पर्याय के रूप में ले करके हम आप यहां चिंतन कर सकते हैं कि हमें धर्ती को भी रक्षित करना है और हमें इस्त्रियों को इस्त्रियों के सम्मान को भी रक्षित करना है यदि हम चाहते हैं कि विश्व प्रगतिपत पर अग्रसर हो उसका पतन ना हो तो आएए पंक्तियों का शमण करते हैं आप उनका मनन करें और फिर हम नियमों कानू चंद पंक्तियां आपके समक्ष प्रस्तुत करते हुआ आप शमर्ड करें को यह दरती मेरी माधरती मेरी धैर धरती है कुछ भी यह कहती नहीं ये धरती मेरी माधरती मेरी धैर धरती है कुछ भी ये कहती नहीं ये धरती मेरी माधरती मेरी बाल को सम करे नित्य पोशित हमें ये तो आराध्य है क्यूं समझते नहीं ये धरती मेरी मा धरती मेरी मा धरती और इस्त्रियों के व्यक्तित पर आप चिंतन करें मनन करें तब तक हम आज की शंखला आगे भढ़ाते हैं नियमों और कानूनों पर चर्चा करते हैं पर हम साथ के साथ इस संपून कविता का पाठ प्रस्तुत करेंगे आपके समक्ष जिससे आप उस कविता पर भी चिंतन कर सकें मनन कर सकें किन्तु पहले हम कुछ नियमों कुछ कानूनों की चर्चा करेंगे आपके समक्ष प्रस्तुत करेंगे क्राइम अगेंस वुमेन अलीगल परस्पेक्टिव हम नियमों कानूनों की बात करने जा रहे हैं यानि लीगल परस्पेक्टिव क्या है जो क्राइम वुमेन की अगेंस्ट किये जा रहे हैं उनसे किन नियमों और कानूनों का प्रियोग करके महिलाओं को सुरक्षित किया जा सकता है जब इस प्रकार के जगन्य अपराधों को अंजाम दिया जा रहा है समाज में तो इस्त्रियो और पुरुष के बीच भेद की एक लंबी चोड़ी दिवार खड़ी हो गई है दोनों दो छोड़ से नजर आ रहे हैं एक दैत बन करके खड़ा हो गया है इस्त्रियो और पुरुष के बीच की अब भिन्नता अब समय आ गया है हम सभी को आवाज उठानी होगी यदि हम चाहते हैं हमारा देश और यह संपूर्ण विश्व सुरक्षित रहे संपन्न रहे तो इस्त्रियों के विरुद जो क्राइम हो रहे हैं जो अपराध हो रहे हैं उनके विरुद हमें आवाज उठाना होगा इस्त्रियों को सुरक्षित करना होगा आईए हम चर्चा करते हैं कि ऐसे कौन-कौन से अपराद हैं जो आज के समय में जोर पकड़ रहे हैं Crime Against Women दोस्तों, Kidnapping, Eve Deezing, Chain Snatching, Rape, Sexual Harassment, Domestic Violence, Honor Killing, Cyber Crime, Darby Death, Acid Attack, Stalking, Assault to Outrest, Modesty, Woman Trafficking ये वो अपराद हैं जो आज कल आम हो गए हैं सामान दिन चर्या में भी सुनने में आ जाता है और अक्सर देखने में आ जाता है इस तरीके के अपराद जिन में आप जानते हैं Kidnapping क्या है किसी भी वेक्टिको, बल पूरवक, उसके इच्छा के विरुद उस Guardianship से जहां वो रह रहा है उसे ले करके जाना Forcefully, that is Kidnapping Eave Teasing आपको पता है ऐसा Act करना या ऐसे शब्दों का प्रियोग करना जो Sexuality के Nature का हो और महिलाओं को परिशान करता है जिसे आप Eave Teasing कहते हैं इन सभी को अभी हम विस्तार से आगे चर्चा करेंगे Chain Snatching आप बहुत अच्छे से जानते हैं ये नित्यप्रतिकी समाचार हो गई है, खबर हो गई है जो न्यूस पेपर में आपको पढ़ने को मिल जाती है Rape इस पर भी हम विस्तार चर्चा करेंगे Sexuality से related है वैसे इसका एक विस्तारत व्याक्या की गई है जिसे आप Rape के अंतरगत लेते हैं Sexual Harassment, Domestic Violence, आपके आसपास ही आपको देखने के लिए मिल जाता है Honor Killing भी आप समझते होंगे, शब्द आप समझ सकते हैं Cyber Crime, Davery Death, Acid Attack, Stocking Stocking क्या है, लुक छुप कर किसी का पीछा करना जिसे हम Cyber Madhyam से भी देखते हैं कि online किस प्रकार से पीछा किया जा रहा है और offline भी आपको Stocking जैसी घटनाएं देखने को मिलती है Assault to Outrest Modesty किसी इस्त्री की लज्जा या शील भंग करने के उतेशे से उस पर किया गया आक्रमण That is called Assault to Outrest Modesty Woman Trafficking महिलाओं की तशकरी जिसे आप Woman Trafficking कह रहे हैं इन सभी के साथ मैंने अलग-अलग sections को शो किया हुआ है ये वे sections हैं IPC के अंतरगत अलग-अलग sections में अलग-अलग अपराध से महिलाओं को सुरक्षा देने का प्रयत्न किया गया है तो यहां जो जो section mention किये गये हैं वो उस particular अपराध से महिलाओं को सुरक्षित करने का प्रावधान है जिसे IPC के तहत बनाया गया है IPC अर्थाथ Indian Panel Code जिसे हम हिंदी में भारतिय दंड सनहिता कहते हैं इंडियन पैनल कोड या भारतिय दंड सनहिता जिसे उर्दु में हम ताज इराते हिंद कहते हैं तो भारतिय दंड सनहिता ताज इराते हिंद या इंडियन पैनल कोड के अंतरगत ये धाराय निर्धारित की गई है जो की इस्त्रियों को इस पर्टिकुलर अपराद से सुरक्षा प्रदान करने के लिए है जो आप उस अपराद के समक्ष लिखा हुआ देख पा रहे हैं जहां सेक्शन्स नहीं लिखे हैं उनसे संबंधित भी अलग-अलग नियम क जिनकी आगे हम विस्त्रो चर्चा करने वाले हैं तो आएए दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं किड्नापिंग की चर्चा करते हैं the term किड्नापिंग refers to either किड्नापिंग फ्रॉम इंडिया और किड्नापिंग फ्रॉम लौफुल गार्जियन शिप किसी को भी उसकी इच्छा क विरुद जिस लौफुल गार्जियन शिप में जिस अभिभावक के अधीन कोई रह रहा है वहां से उसकी इच्छा के विरुद जबर्दस्ती उसे ले करके जाना किड्नापिंग है साथ साल की सजा निर्धारित की गई है भारती दंड सनहिता की धारा 361 के अंतरगत और इतनी सजा के साथ साथ अर्थ दंड का भी प्रावधान किया जा सकता है उससे फाइन भी लिया जा सकता है Section 366 of IPC defines kidnapping, abducting और inducing woman to compel her marriage and forceful sexual relations for which the offender can be punished with imprisonment up to 10 years and fine यदि विवाह के लिए उसे force करने के उद्देश से उसे जबरदस्ती विवाह के लिए तयार करने के उद्देश से किसी की kidnapping की जाती है किसी को forcefully sexual relation में involve करने के लिए उसकी kidnapping की जाती है तो IPC की धारा 366 के अंतरगद दंड का प्रावधान किया गिया है जिसकी अंतरगद 10 साल की सजा और साथ में अर्थ दंड का भी प्रावधान किया जाता है दोस्तों रेप जो आजकल कुसंसकारों की बेल ऐसी बढ़ चली है कि रेप भी आम हो गया है आए दिन आपको सुनने में आ रहा है इस जगन ने अपरात के विरुद ऐसा प्रतीत होने लगा जैसे पूरा सिस्टम फेल हो गया है तो आज समय आ गया है हम सब मिल करके महिलाओं को जागरूप करें क्योंकि नियम है कानून है संभबता जागरूपता की कमी है जिस दिन समाज जागरूप होगा महिलाओं जागरूप होंगी सशक्त होंगी इन नियमों कानूनों को आप प्रियोग समझ पाएंगी तो निसन दे है वो सुरक्षित रह पाएंगी तो हम सिस्टम का सहयोग करें जिससे वो महिलाओं को सुरक्षा देने की दिशा में सफल हो सके और कितनी दुखद है जो योगियों महर्शियों की भूमी है उसे रिपिस्ट का राष्ट कहा जाए ये शर्म से डूब मरने की बात है इसलिए आज समय आ गया है कि हम सभी को अपने लिए अपने समाज के लिए अपने राष्ट के लिए आवाज उठाना ही होगा the number have increased tremendously the offense can be categorized in various aspects as a rape of a minor girl, rape of a woman, rape with murder, rape in family, rape by public servant, gang rape, marital rapes etc. किस कंडिशन में उस जगन्य अपराथ को उस हिनस क्राइम को अंजाम दिया गया है उसके according अलग-अलग धाराएं निर्धारित की गई हैं जिसके तहट अलग-अलग सजाका प्रावधान किया गया है दोस्तों minor girl यानि की जो नाबालिग लड़की है यदि उसके साथ इस तरीके के कुकृत्ति को अंजाम दिया जाता है तो प्रथम दिवस में ही हमने आपने डिसकस किया था कि बच्चों को सुरक्षा प्रदान करने के लिए POCSO Act 2012 निर्धारित किया गया है POCSO POCSO अर्थात The Protection of Children from Sexual Offenses Act बच्चों को यौन शोशान पॉर्णोग्राफी जैसे अपरात से बचाने के लिए महिला महिला एवं बाल विकास मंत्राले द्वारा POCSO Act का प्रावधान किया गया है दोस्तों POCSO Act के द्वारा बच्चों को यौन शोशान पॉर्णोग्राफी जैसे अपरात से सुरक्षित करने का पॉर्ण प्रयास किया जाता है POCSO Act के अंतरगत अलग-अपरात के लिए सजाते है और कडाई से इस नियम का पालन किया जाना भी सुनिश्चित किया जाता है POCSO Act के अंतरगत साथ साल की सजा से लेकर उम्र कैत तक का प्रावधान है साथ ही अर्थ दंड की भी प्रावधान रखा गया है तो दोस्तों बच्चों के लिए ये अलग प्रावधान किया गया है इसके अत्रिक्त अलग-अलग धाराएं जो मैंने उस पर्टिकुलर अपरात के सम्मुक अंकित कर दी हैं वो आप जान सकते हैं कुछ धाराएं हम पहले भी डिसकस कर चुके हैं जैसे भारतिय दंड सन्हिता की धारा 294-294 जिसके अंतरगत सारवजनिक अस्थान पर बुरी गालियां देना अशलील गाने गाना इशारे करना कविता करना इत्यादी ये अपराद हैं जिसके द्वारा किसी महिला को किसी वालिका को परेशान किया जाता है और यह दंडनिये प्रावधान है इसमें अधिकतम तीन महिने की सजा का प्रावधान रखा गया है इसी तरह हम पहले भी धारा 354 भी डिसकस कर चुके हैं जिसके अंतरगत महिला की लज्जा शीलता भंग करने के लिए बल का प्रयोग किय जाता है धारा 354 का विस्तर डिसकसन भी हम कर चुके हैं जिसमें हमने आपको बताया था कि धारा 354 जिसके अंतरगत छेड़ चाल के अलग-अपराद के लिए अलग-अलग प्रावधान है दंड के लिए अधिकतम पांस साल कैद की सजा है और कम से कम एक साल कैद की सजा है धारा 354 गैर जमानती अपराद है इसके सब सेक्शन्स A, B, C, D, 354 A, 354 B, 354 C, 354 D बनाए गये हैं किन्तो यह छेड़ चाल के अपराद के लिए हैं रेप के संदर में धारा 356 जो की आप देख पा रहे होंगे उसका प्रावधान किया गया है अलग-अलग केस में उसके अल Sexual harassment आता है छेड़ चाल के अंतरगत जिसके लिए मैंने बताया आपको धारा 354. Sexual harassment can be defined as unwelcome sexual advances, request for sexual favor and other verbal or physical harassment of sexual nature. According to section 354A of IPC, if any person commits an act of sexual harassment, he shall be rigorously imprisoned up to 3 years and fine. दोस्तों यहाँ 354A की सिथ बात बताई गई है, हम आपने डिस्कस किया है 354 के अंतरगत उसके जितने भी sections है, subsections है उनके बारे में, 354 के तहट ABCD यह subsections बनाए गए हैं, 354A के भी चार पार्ट किये गए हैं, 354A का पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3 and पार्ट 4. यदि कोई व्यक्ति किसी महिला को sexual nature का physical touch करता है, या फिर ऐसा व्यवहार करता है, जो sexuality से सम्बंधित हो, तो उसे 354A के अंतरगत लिया जाता है, sexual demand करने पर 354A का पार्ट 2, मर्जी के विरुद पोर्ण दिखाने पर 354A का पार्ट 3 और sexuality सम्बंधित कॉमेंट करने पर 354A का पार्ट 4 इनके तहट कारेवाही की जाती है, 354A के पार्ट 1, 2, 3 के अंतरगत अधिकतम 3 साल की सजा है, जबकि 354A के पार्ट 4 में 1 साल कैद की सजा है, इसी प्रकार अब 354B, C, D, 354B पर यदि आते हैं, यदि कोई व्यक्ति किसी महिला को जबरन निर्वस्त्र करने का प्रत्न करता है या इसके लिए उसे उक्साता है, तो प्राफधान किया गया है दंड का, 3 से लेकर 7 साल कैद की सजा का प्राफधान है, या गैर जमानती अपराध है, 354C महिला के प्राइवेट आक्ट का फो क्रित्ति के लिए दोशी पाया जाता है, तो उसके लिए 3 से 7 साल तक कैद का प्राफधान है, यह भी गैर जमानती अपराध है, दोस्तो 354D जिसके लिए भी हम स्टॉकिंग आगे चर्चा करने वाले हैं, 354D चर्चा में आगे आएगा, 354D के तहट प्राफधान है पीछ क्रिटिक वाइलेंस इस यच अनदर टर्म विच इस कॉमन इन अवर कंट्री ऐस वुमन वर और अर कंसीडर्ट तो बी दा इनफीरियर स्ट्राट ऑफ यूमन सोसाइटी, दोस्तों समाज वर्गों में विभगत है, अलग-अलग संप्रदाएं हैं, अलग-अलग जातियां ह इन सभी संप्रधाईउं, इन सभी जातियों में जो सबसे नीचे का इस तर आता है, वो हमेशा से प्रदान किया जाता रहा है, एक लंबा दोर, हमेशा से मतलना एक लंबा दोर गुजर गया, अन्यथा की इस्थिति में अगर हम देखें, कि जिस दोर से इस्तरियों को कि उसी सभ्भेता का कारण है कि आज भी हम जब पूजा करने बैफते हैं तो हम लक्ष्मी-णाराण कहते हैं हम गौरई-शंकर कहते हैं हम राधा-कृष्ण कहते हैं हम पुत्रों को सद्रियों के नां से पहचांते रहें हैं यह भारत की सभ्भेता फिर कैसे उस पर ग्रहण लग रहा है हमारा आपका दाई तो है कि हम उस ग्रहन को हमेशा के लिए हटा कर पुना है इस्तरियों के उसे सम्मानित इस्तर को व्यवस्थित करें बनाए और सदा बनाए रखने का प्रयत्न करें इस Acts of Violence include beating, rape, forced sex, etc. Section 498A of Domestic Violence Act 2005 defines one year punishment and fine दोस्तों Domestic Violence जिसे सम्मानिता लोग ignore करते चले जा रहे हैं उसके लिए भी Section 498 है Domestic Violence Act का जिसका प्रावधान 2005 में किया गया तो यदि आप अपने आसपास ऐसा कुछ देखते हैं तो उन्हें जागरूप करिए इस नियम के बारे में Cybercrime बहुत ज्यादा सुनने में आ रहा है Cybercrime और इससे भी सुरक्षित रहना नितांत आवश्यक है In the world of technology, India too had advanced itself in technology and the women are an equal part of it but the diseased mind have not left any chance to offend women in the cyber world too There are several cybercrime such as bullying, abusing, pornography etc. which are happening each day against women These crimes have several punishments under the Information Technology Act 2000 which ranges from imprisonment up to 3 years to lifetime imprisonment and fine दोस्तों, Cybercrime से बचना भी नितांत आवश्यक है महलाओं को ना सेफ इस भौतिक दुनिया में आपि तो Cybercrime के रूप में भी निरंतर परिशान किया जा रहा है, हैरस किया जा रहा है उन्हें जो व्याधि ग्रस्त मस्तिश्क हैं, बीमार व्यक्ति हैं दिमाग से जिनका मस्तिश्क ठीक से काम नहीं करता वही इस प्रकार की आक्टिविटीज करते हैं और उसका बुरा प्रभाव इस्त्रियों को बरदाश करना पड़ता है, जहलना पड़ता है और अंततेहुआ प्रभाव हमारे राष्ट पर दिखाई पड़ता है तो ऐसे राष्ट द्रोहियों के विरुद कारिवाही करने के उद्देश से Information Technology Act 2000 का प्रावधान किया गया है जिससे महिलाएं साइबर दुनिया में सुरक्षित रह सकें, साइबर क्राइम से खुद को सुरक्षित रह सकें Information Technology Act 2000 के अंतरगत तीन साल से लेकर lifetime imprisonment तक का प्रावधान किया गया है और इसके साथ ही fine भी लिया जा सकता है और दन का प्रावधान भी किया जा सकता है डावरी death एक लंबे समय से देहेश प्रथा डावरी के बारे में आप सुनते चले आ रहे हैं The evil practice of taking डावरी in the marriage is still common in the rural areas of India दोस्तों सच कहें तो यह सिफ rural areas की बात क्यूं कहें बड़े बड़ी जगों पर रहने वाले लोग भी देहेश प्रथा में लिप्त पाए जा रहे हैं देहेश लेना और देना अपनी शान समझ रहे हैं which if opposed results to the death of women gradually यदि इस देहेश प्रथा का विरोध करती हैं महिलाएं तो कई बार यह इसका परिणित जो होती है वो उनकी मृत्यू की रूप में उनके death के रूप में होती है the number of such deaths has increased in the recent years section 304b was added to the Indian Penal Code IPC के अंतरगत धारा 304b का प्रावधान किया गया है डावरी death से related है धारा 304b and also the section 498a of IPC which made डावरी death a specific offense punishable with a minimum sentence of imprisonment for 7 years and a maximum imprisonment for life साथ से लेकर उम्र कैत तक सजा का प्रावधान किया गया है साथ वर्ष की सजा से लेकर उम्र कैत तक की सजा का प्रावधान किया गया है 398a के तहर 304b और 398a ये दहेज से संबंधित हैं दहेज प्रतार्ना रोकने के लिए इन धाराओं का प्रावधान किया गया है तो इनके बारे में स्वेम जागरूप बने अपने आसपास लोगों को जागरूप करें जिससे दहेज जैसे दैते को हमारे समाज से हम उखार फेक सकें एसिड अटाक्स बहुत सारे मामले आप सुनते हैं कितना जगन्य अपराद है जहां एक निर्दोश इस्त्री पर एसिड फेक दिया जाता है उसे तिल तिल कर मरने के लिए छोड़ दिया जाता है जो जीवन मृत्य की इस जंग में जीत जाती है जीवन उन्हें मिल पाता है वो भी पूरी जिन्दगी समाज से लड़ती है और अपने विकृत हुए शरीर से लड़ती है अपनी भावनाव से लड़ती है ऐसे जगन अपराथ को भी रोकने का प्रयत्न किया जा रहा है दोस्तों विभिन प्रकार के नियमों और कानूनों के माध्यम से हावर, sale of the assets without proper information have been banned by the government of India बिना किसी proper information के, acid की बिक्री नहीं की जा सकती, इस पर banned लगाया गया है government of India के द्वारा, acid attacks are still in trend to threaten women and hurt them section 326A and 326B of IPC states that whoever voluntarily throws acid for grievous hurt or an assault shall be punished with the imprisonment up to 7 years to life imprisonment and fine यानि धारा 326A और 326B के तहट प्रावधान किया गया है कि जो भी व्यक्ति स्वेक्षा से अगर किसी भी व्यक्ति पर acid फेकता है उस पर प्रहार करता है इस तरीके का तो उसके लिए दंड का प्रावधान है साथ वर्ष की कैद से लेकर के lifetime imprisonment उम्रकैद की सजा का प्रावधान और इसके साथ ही fine भी लिया जा सकता है और तदंड का प्रावधान किया जा सकता है अभी हमने discuss भी किया था कि समाज भी ने प्रकार के संप्रदाय जातियों आदि में बटा हुआ है यह जो male और female के बीच की inequality है इसके बीच की खाई सबसे बड़ी है और हर समाज हर संप्रदाय में देखी जा रही है gender inequality is not the only inequality in India women are unfree and unequal but so the Dalit, members of subordinate caste and the communities landless people, displaced people, migrants and homeless, disabled people and many other groups इस तरीके के बहुत सारे वर्गों में विभगत है हमारा समाज but the women are at the bottom of the pile in every one of these groups इन में से कोई भी एक group उठा ले उन में सबसे नीचे की जो इस्तिती होगी वो women की ही होती है तो दोस्तों ये हमने आपने discuss किया भी विभिन नियमों के बारे में क्या-क्या जो अपराद है महिलाओं के विरुद उनको अंजाम दिया जा रहा है महिलाओं की तशकरी भी एक जगन्यप राध है उसे भी लोग अंजाम देते रहते हैं इस टॉकिंग करना पीछा करना जिसके लिए हम लोगों ने 354 दी के तहट अभी पढ़ा की महिलाओं को सुरक्षित करने का प्रयात्म किया जा रहा है तो इस तरीके के नियम और कानून आप जानें और यदि आवशक्ता पड़े तो उन्हें अपनी सुरक्षा के लिए प्रियोग करें ये नियम कानूनों को जानना आपको ताकतवर बनाएगा लेकिन आप ध्यान रखें कि उस परिस्थित में फसकर इन नियमों का आपको प्रियोग करना पड़े ऐसी इस्थित ही ना आए इसके लिए भी जितना हम लोगों ने अब तक डिसकर्जिन किया है उस पर आप ध्यान दें अपनी शक्ति बढ़ाएं आप योग के माध्यम से शक्ति बढ़ाएं आप विभिन प्रकार की खेल कूद और अण्न विधाओं की माध्यम से अपने आपको सशक्त करें आप अपने आसपास जो सुरक्षा से संबंधित आपको नंबर दिये जाते हैं कि कुछ परिस्थिती आपको पहले से अगर अंदाजा लगे कि बुरी परिस्थिती आने वाली है तो उस नंबर पर फोर्ण करके, कॉंटेक्ट करके, आप पहले से ही सतर्क हो करके अपनी सुरक करेंगे, मैंने धर्ती को इसत्रियों के पर्याइवाची के रूप में लेकरมา धर्ती की गरिमा और इसत्रियों की गरिमा में कुछ शव्द प्रस्तुत किये थे, आपके साथ तो इन नियमों और कानूनों पर जर्चा के साथ ही दोस्तों, मैं वो पंक्तियां प्रस्तुत करना चाहूंगी, आप श्रवन करें, मनन करें, और कॉमेंट के माध्यम से अपने विचार व्यक्त करना ना भूलें, यदि यह वीडियो आपके लिए helpful होता है दोस्तों, तो मेरी धर्ती मा, ये धर्ती मेरी, मा धर्ती मेरी, धैर धर्ती है कुछ भी ये कहती है नहीं, ये धर्ती मेरी, मा धर्ती मेरी, बाल को सम करें, नित्य पोशित हमें, ये तो आराध्य है क्यूं समझते नहीं ये धर्ती मेरी, मा धर्ती मेरी ये धरती मेरी मा धरती मेरी हर वैभव दिया और कुछ ना लिया हर वैभव दिया और कुछ ना लिया रत नगर्भा की महता समझते नहीं ये धरती मेरी मा धरती मेरी सीना चलनी निरंतर करते रहे सीना चलनी निरंतर करते रहे तुझे धरणी के अश्रो दिखे क्यों नहीं ये धरती मेरी मा धरती मेरी छिती इंगित निरंतर करती रहे धरती मा भी निर्देश देती हैं कि अब बहुत अधिक अब बहुत निरंतर करती रहे तुझे वसुधा पुरोधा लगी क्यों नहीं ये धरती मेरी मा धरती मेरी निरंतर निर्देश देती रहे धरती मा निरंतर निर्देश देती नहीं इस्त्रियां किन्तु इस विश्व को इस जगत को ये वसुधा पुरोधा नहीं लगी ये वसुधा ज्यानी नहीं लगी इस्त्रियां उसे ज्यानी नहीं दिखी और यदि नहीं देख पाएगा विश्व माधर्ति के निर्देश्व को नहीं समझ पाएगा नहीं समझेगा उन्हें पुरोधा ज्यानी इस्त्रियों के साथ भी ऐसा ही वर्ताव करता रहेगा तो सर वश्व बिनाश के लिए भी उसे तयार रहना होगा छिती इंगित निरंतर करती रही तुझे वसुधा पुरोधा लगी क्यों नहीं ये धरती मेरी माधरती मेरी नहीं बदली यदी सोशण की प्रकती तुझे उर्वी की शक्ती दिखेगी ये ही ये धरती मेरी माधरती मेरी ये धरती मेरी माधरती मेरी नहीं बदली यदी सोशण की प्रकती तुझे उर्वी की शक्ती दिखेगी ये ही ये धरती मेरी माधरती मेरी धैर धरती है कुछ भी ये कहती नहीं ये धरती मेरी माधरती मेरी जै हिन जै भारत